हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई चैनल कैसे आप लोग आई होप सब लोग ठीक होंगे मस्त होंगे और एकदम जहकास होंगे ठंडी बहुत जादा हो रही है भाई अज थर्ड जैनवरी है और इतना ठंडी बढ़ गया है जैनवरी स्टार्ट होते हो मौसम तो एकदम फारने वाला जाड़ा बहुत होने लगा है दोस्तों आप सभी लोग भी थोड़ा ठंडी से बच के रहिएगा नहीं तो सर्दी बहुत जल्दी लग जाती है अगर तो तबीयत खराब हो जाती है तो थोड़ा साउधान रेनी की जरूरत है ठंडी में को हम के पास तो साला ठंडी नहीं आएगी पास में है कि नहीं कि अपना बहुत जरूरी है इस ताइम इस बार मेरे गाउं में आलू की खेती बहुत ज्यादा हो गई है यह देखो पीछे आपको जो देख रहा है यह सारा आलू ही है और आलू की फसल इस टाइम मतलब इस बार जो है बहुत अच्छी भी है क्योंकि मोसम बहुत अच्छा रहा है अब तक अब थोड़ा खराब ह हुआ है तो आलू के लिए थोड़ा खत्रा बन गया है क्योंकि जब ज्यादा कोहरा पाला गिरता है न तो आलू में बहुत सारे रोग ऐसे होते हैं जो थंडी की वज़े से लग जाते हैं बाकी तो सब अभी तक तो सही है आगे भी उमीद करता हूं कि भगमान सही inयल मही तो फ्र millimeter साम का बज गिया है 4.30 और मैं भी आगया था फेट में वीडियो क्योंकि मैं घर पर मेरे सामने आ जाता है तो मैं वीडियो नहीं बना पाता हूं क्योंकि केमरे के सामने फिर बोल नहीं पाता हूं तो इसलिए मुझे ठोड़ा है अलग जाना पड़े भी और आज तो जाड़ा भाई बहुत है पूरा दिन हो गया है ये कोहरा खतामी नहीं हुआ है आप देखी रहे हैं शाड़े तीन बजने वाला है दूप का आज तो नाम ही नहीं है मैं सो गया था दू तीन गंटे आरहाम से सो गया अर्जामें जाके अँडरी हम लोग lobster मेरे लिए चाय लिके आयह थेपीन क्योंकि नहीं है भी थंडी तो भीती हीए वह तो आपको पते हैं गर्म घरम चाय बखला प्रूरी होते है ठंडी में यार इनका घर मेरे बिलकुल जश्ट खेत के सामने ही है तो यह चाय लेक्या है मेरे लिए चाय पीते हैं इतना जाड़ा है फिर भी आर देखो हम लोग खेत में घुम रहे हैं क्योंकि जानवर बहुत जादा आते हैं सारे गंणा देखो गंणा भ फिर वैसे भी बरबाद हो जाते हैं कभी कभी किसी किसी के खेत में तो एकदम पूरा खतम ही कर देते हैं यह मेरे छोटे भाई हैं इनका भी यूटूब चैनल है आप एक बार जरूर विजिट कीजेगा आज के मेरे इस ब्लॉक में बस इतना ही फिर मिलते हैं कल नेस्ट व